असलाम वालेकुम माइनेम इस अब्दिल वाजिद आज जो टॉपिक में आप लोगे साथ शेयर करने वाला हूं उस टॉपिक का नाम है स्टाटिक रैम वर्सिस जैनेमिक रैम उससे पहले मैं एक चीज मेंशन करना चाहूंगा अगर आप लोग चैनल पर नहीं है तो काइंड सबसे पहले पॉइंट यहां को आप कहते हैं इस टाटिक रैंडम एकस्ष मैंम और आप यहां पर बता देगे यह क्या कहलाता है डैनमिक रैंड़म एकस्ष मेंमरी तो एक प्ट आपका सिंपली यह ओ जाएगा बंस को समल यह बता रहा है कि जो स्टाटिक रैम है वो जब के उपर save होती है as compared to static RAM dynamic RAM के अंदर क्या हो रहा है dynamic RAM के अंदर भी transistor use होता है लेकिन इसके अंदर जो data store होता है उसका mechanism थोड़ा सा different है उसका mechanism यह है कि इसके अंदर जो data store होता है वो capacitor पर होता है यानि separate capacitor use किये जाते हैं जिनकी मदद से data को store करवाया जा सकता है और इसके अंदर जादर data store करवाया जा सकता है then उसके बाद यहां पर जो static RAM हो आपका क्या है fast है और जो आपका dynamic RAM है वो क्या है थोड़ा slow है सही और static RAM जो है आपका expensive है क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में भी बात करी थी कि जो चीज fast होगी वो expensive होगी तो आप यहां पर इस तरह से याद रख सकते हैं कि क्योंकि यह fast है तो इस वज़े से expensive है यह expensive है तो इस वज़े से fast है तो दो point आप एक दुसरे की resemblance से याद कर सकते हैं तो यह expensive है और जो आपके dynamic RAM है वो थोड़ा cheap है as compared to static RAM तो यह point भी याद रख लीगा दन उसके बाद आपका last point हो यह बता रहा है कि no need to static RAM क्योंकि नाम से static है तो उससे पता चले कि इसको बार-बार refresh होने की जरूरत नहीं है यानि कि dynamic RAM में क्या होता है thousands of time वो अपन maintain रखने के लिए store रखने के लिए जबकि यहां पर क्या होता है आपको बार-बार data को refresh करने की जरूरत नहीं पड़ती data वैसे भी stabilize के अंदर safe रहता है और यहां पर आपको जो dynamic RAM के अंदर क्या करना पड़ता है बार-बार refresh का mechanism thousands of time in a second आपको बार-बार refresh करना पड़ता है म उसकी मदद से वह अपने data को maintain रख पाता है और क्योंके वह refresh बार-बार हो रहा होता है इसलिए वह dynamic कहलाता है और उसके मुकाबले static जो है आपका बार-बार refresh नहीं हो रहा होता I hope आज का topic आपको clear हो गया होगा और वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडिय लगी तो इसको लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अल्ला हाओ